नमस्कार दोस्तों अरोई वर रेको नदी वहाँ से फिर ज़रने तक जाना चाहते थे लेकिन तीसरे दिन वे घाटी के एक ऐसे तंग हिस्ते में फस गये जहाँ दोनों तरब 40 फूट की उची दिवार और खाई थी कार्टीस को पहले तो कुछ दिमाग में नहीं आया लेकिन फिर उन्होंने एक बोतल पर हेल्प लिखा साथ ही एक सिलीव पर संदेश लिखा कि हम यहाँ ज़रने के पास फस गये हैं हमारी मदद करें इसके बाद उन्होंने बोतल में डाल कर ज़रने के बहाब में फेक दिया कार्टीस बताते हैं कि हम करीब चार घंटे तक खाई में फसे रहे हमारी किस्मत अच्छी रही कि एक बार में ही बोतल सिधे जरने की तरफ चली गई अन्याता कुछ भी हो सकता था उन्होंने कहा कि हम घाटी के उस तंग हिस्ते में फस गये थे जहां दोनों तरफ 40 फिट उची खाई थी बीना रसियों के उस जगह से निकलना संभव नहीं था हमारे पास रसियां भी नहीं थी जिससे हम चड़कर बाहर आ सके यसे में हमारी मुश्किल और बढ़ गई थी दोस्तों ये कह सकते हैं कि खुदा का करिस्मा ही था जाको राखो साईयां मार सके न कोई ये कहावत बिलकुल फिट बैठती है इन परिवार पर जो मौत की मुख से बाहर निकले हैं दोस्तों इसी तरह के और भी लेटिस्ट खबरों के लिए देखते रहें All India News